हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SBI के शेयर प्राइस पे। फ्रेंड्स, स्टॉक में आपको आज गिरावट देखने को मिल रही है और जो बड़े बड़े एनालाइज है इसका टारगेट काफ़ी हाई दे रहे हैं। वो हाई टारगेट क्यों दे रहे हैं और क्या सच में ही उस टारगेट तक जाएगा और कितने टाइम में जाएगा, क्या कुछ इसमें अब मूवमेंट हमें देखने को मिलने वाला है, डिटेल से समझेंगे। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो ताकि जब भी मैं जो वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। सबसे पहले तो समझते हैं कि भाई देखो, इनका क्वार्टरली रिजल्ट काफ़ी अच्छे आए थे, ठीक है। रिजल्ट अच्छे आने के बाद भी आपको यहाँ पे एक रेजिस्टेंस नज़र आ रहा होगा, यहीं से मार्केट फिर से डाउन आई है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो दो दो रेजिस्टेंस एक साथ हैं, एक तो हमारा ये वाला, दूसरा हमारा ये ट्रेंड लाइन का, क्योंकि इस कैंडल के टॉप से इस कैंडल को टॉप को मिला के ड्रॉ कर रखा है। और आप यहाँ पे देखो कि कितने टाइम इसने रेजिस्टेंस का काम किया है। अब देखो, बात मैं आपको सही सही बताऊँ, जो ये बड़े बड़े एनालाइज हैं बता रहे हैं टारगेट हाई भाई, क्योंकि जो इसकी ग्रोथ है, इसके क्वार्टरली रिजल्ट है, उसके बेस पे बता रहे हैं कि हाई प्राइस पे जाएगा, लेकिन वो शॉर्ट टर्म के लिए नहीं बता रहे, वो लॉन्ग टर्म में इसके टारगेट हाई बता रहे हैं। इसमें वन थाउजेंड प्लस के टारगेट दिए जा रहे हैं, जो कि है लॉन्ग टर्म के लिए, ना कि भाई एक महीने, दो महीने या छः महीने के लिए है। तो वो तो चार्ट में अप एंड डाउन्स, मतलब चार्ट में कह रही हूँ, मार्केट में अप एंड डाउन्स लगे रहेंगे, तो भाई वो हमें समझना है। तो यहाँ पे अगर हम देखें चार्ट में, आपको ये दो ट्रेंड लाइन है, एक ये हमारा रेजिस्टेंस है, ये हमारा सपोर्ट है, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये आपको कौन सा पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है। अगर ये इसका ब्रेकआउट दे देता है तो जितनी ये डेप्थ है, कितने पॉइंट की है ये, ये करीब दो सौ पॉइंट के करीब की है, तो ये 200 पॉइंट अप जाएगा, 200 पॉइंट अप गया तो 1000 का, ठीक है, सीधा ही टारगेट आ गया। तो अगर इसका ब्रेकआउट होता है, ये नहीं है कि ऊपर छू के आया फिर नीचे आ गया, भाई कंफर्मेशन होनी है कि भाई ग्रीन कैंडल ब्रेकआउट दिया, नेक्स्ट ग्रीन कैंडल इसके ऊपर क्लोज हो, ठीक है, तब हम ब्रेकआउट मानेंगे और टारगेट हमारा थाउजेंड तक का रहेगा। लेकिन यहीं से ये करेक्शन दिखा रहा है और मार्केट में प्रेशर बना हुआ कहीं ना कहीं, मेरे अकॉर्डिंग अब इस स्टॉक में भी आपको प्रेशर देखने को मिल सकता है, क्योंकि स्टॉक ने रिटर्न अच्छे दिए हैं और अब मार्केट में प्रेशर बना हुआ है और जो यहाँ पे रेजिस्टेंस से क्रैक्शन इसको रिजेक्शन मिल रही है, तो वो मुझे चांस लग रहा है कि गिरावट की संभावना इसमें बनी हुई है। तो यहाँ पे अगर गिरावट देखने को मिली तो फर्स्ट सपोर्ट हमारा रहेगा 791 का। अगर इसका भी ब्रेकडाउन कर देता है तो ये फिर 719 तक ये स्टॉक आता हुआ नजर आएगा हमें। ब्रेकआउट का मैंने आपको बता ही दिया कि टू हंड्रेड पॉइंट ऊपर जा सकता है। तो अब मार्केट का माहौल भी डिपेंड करता है कि कैसा हमें देखने को मिले और जो न्यूज़ अपडेट्स वगैरह आती रहेंगी मैं आपके साथ शेयर करती रहूँगी। आप स्टॉक पे नज़र बना के रख सकते हो। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, इस वीडियो का motive only for education purpose है। मैं किसी को पर्सनली रिकमेंड नहीं करती कि आप स्टॉक में बाई करो, सेल करो या होल्ड करो। और इस स्टॉक को लेके कोई भी डाउट है तो आप comment करके पूछ सकते हो। और किसने कितने टाइम से इसमें अपनी पोजीशन को होल्ड करके रख रखा है comment करके ज़रूर बताना। और कितने टाइम के लिए आप होल्ड करोगे ये भी हमारी ऑडियंस को ज़रूर बताना comment के थ्रू। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में।